कोशन नमबर सिक सुनीता है रुपीज 500 सुनीता के पास 500 रुपीज थे चीज स्पेंड 60% अब इस पर्सेंट उसमें से उसने 60% स्पेंड कर लिया खर्च कर लिया अब उसके पास कितने पैसे बचे हैं हम लिखेंगे टोटल अमाउंट कितना दे रखा था टोटल अमाउंट इस इकल टू रुपीज 500 कितना खर्च किया थे हैं इसने मनीश्पैंड इस इकल टू 60% रुपीज उसने खर्च कर लिये थे तो 60% कितने का खर्च किया थे ओफ 500 लिख लेंगे 60% रिमुव कर लिखेंगे अपन 100 multiply 500 जीरो से जीरो गेंसे इस वाले जीरो से ये वाला जीरो गेंसे उपर हमारा का कहा है तो बचा 60 multiply 5 तो 60 multiply 5 से करेंगे तो आप आ जाएगा 300 में 300 रुपीज उसने खर्च कर दिया आप दिखना है कि कित्ते रुपए सुनीता के बास रह गए क्या लिखेंगे मनी left with sunita is equal to 500 minus 300 is equal to 200 रुपीज question number 7 out of a class of 80 students 80 students से एक class में उसमें से 70 पास जीरो मैट्स में 70 बच्चे पास हो गाए है what percent of the student fail fail किते बच्चे हुए हम लिखेंगे total students class में total students किते थे 80 इस्ट्रेंट पास किते हुए थे मैट्स में 70 students पास्ट इस इकल टू 70 पासेंट निकालना है किते बच्चे फेल हुए परसेंट ओफ स्टूडेंट्स फेल्ड इस इस जिरो से एक एंसल हो जाएगा उपर हमारा बच्चा 7 x 100 तो हो जाएगा 700 अपान 8 700 को 8 से डिवाइट कर लेते हैं यह भी आपको रफ में करना है कि एट की टेल में 7 नहीं आता है 70 ले लेंगे एट की लेंगे 70 कि कि टेम आता है 8 8 जा 64 और 8 9 जा 72 जादा हो जाएगा तो ले लेंगे 8 8 जा 64 0 में से 4 नहीं जाएगा यह से कहरे देता है यहां जाएगा 10 यहां रहे जाएगा 6 10 में से 4 गया आपको रफचेगा 6 यह जो 0 है यहां कॉपी कर लेंगे एट की टेबल में 60 जो है नहीं आता है 8 7 जा होता है 56 और 8 8 जा 64 जादा हो जाएगा तो हम ले लेंगे 8 7 जा 8 7 जा 56 0 में 6 नहीं जाएगा यहां से बॉर्ण कर लेंगा यहां जाएगा 10 यहां जाएगा 5 10 में 6 गया बचा आपका 4 इसके आगे हम यहां पर डैसीमल लगा कि यहां पर जीरो होता है लेंगे एट की टिर में देखेंगे 40 कित्ती बार आता है 40 आता है 5 टाइम 85 सा 40 तो कित्ते परशंट बच्चे फेल हुए 87.5 परसेंट